Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस सेशन में, यानी कि मंथन में। मंथन का ये दिन जरूर चौथा है, लेकिन हमारा पांचवा हो गया, क्योंकि दोस्त हमने लास्ट टाइम पे बहुत अच्छी चीजें की थी, वो थी हमारी क्या, सेरीकल्चर। वैसे ही आपके लिए लैक कल्चर भी लेके आने वाले हैं। फिशरीज अभी लग गई है, फिशरीज आपकी 16 तारीख को होने वाली है। 16 तारीख को पहले फिशरीज को अच्छे से करेंगे, जिसमें वन शॉट में आपकी सारी चीजें एकदम से, जैसे हमने अभी आपका एपीकल्चर और सेरीकल्चर में किया। आपके बहुत अच्छे कमेंट्स थे, मुझे बहुत अच्छा लगा, मतलब really thank you to all of you आपका इतना प्यार मिलने के लिए, जितना आपने प्यार दिया है दोस्त। कमेंट्स में बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें आपने लिखी। ऐसे ही दोस्त हम आपके लिए अभी लैक कल्चर का वीडियो लेके भी आएँगे जल्दी से, ठीक है। और good afternoon to all of you. कल बहुत सारे बच्चों ने आ, मतलब मेरा फोन बीच में आया तो बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स कैसे कैसे चल रहे थे, सर किसका फोन आया। मैंने बाद में देखा, मैं पहले समझ ही नहीं पाया ये सब बातें क्या हो रही हैं। मैंने कहा बातें क्यों कर रहे हो। बाद मैंने बाद में चैट को, लाइव चैट को ओपन किया तो उसमें क्या क्या तुम लोगों ने किया है कल। <laughs> मैं देख रहा था, तुम लोग तुम लोग मेरे पे शक करते हो। <laughs> गलत बात है, गलत बात है भाई, ठीक है। मंथन बहुत अच्छे से हम लोग यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट, ढेर भर सब्जेक्ट दोस्त यहाँ पर कवर करते हैं। कोई नहीं, अभी ढेर भर और कवर करने हैं। अपनी मैराथन भी है 25 तारीख को, शायद आपको पता भी हो। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इंस्टाग्राम टेलीग्राम पे भी फॉलो करेंगे, हमें भी फॉलो कर सकते हैं कहीं पर भी, ठीक है। चलिए, और हाँ, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, current affair daily quizzes, subject wise quizzes के लिए करना है ना, कह रहे सर कर लेंगे। और हाँ, जाके जो हमारा फिशरीज वाला सेक्शन है ना, फिशरीज वाली जो मैराथन लगी है, उसको यार लाइक कर देना जाके, नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ताकि आपको जगाने हमें ना आना पड़े, हमारा फोन खुद ही आपका जगा दे आपको, ठीक है। <clears throat> देखा, मैंने देखा तुम लोग ऐसे हो गए हो। <laughs> पहला क्वेश्चन है, कल मैंने एक चीज बोल दी थी, उसको ही लेके मैं क्लियरिटी थोड़ी सी दे दूँ। Which of the following silk worm silk contain around 90% of the world silk production, ये बता दो पहले, ठीक है। इसमें से सारी की सारी भारत का स्थान, इंडिया का, इंडिया का अगर पूछा जाए तो दोस्त याद कर लेना, सिल्क प्रोडक्शन में चाइना के बाद दूसरा आता है, ठीक है, दूसरा आता है चाइना के बाद में, ठीक है। अगर कभी आ जाए कंजप्शन में, कंजप्शन का मतलब खपत में, तो दोस्त हम लोग खपत में कौन है, खपत में हमारा स्थान है पहला, इंडिया नंबर एक पे है, ठीक है। खपत तो हम सबसे ज्यादा करते हैं। भारत अपनी जितनी चीजों को बनाता है वो तो बनाता है, सिल्क को एक्सपोर्ट भी बहुत अच्छे से, इंपोर्ट भी कराता है, चाइना से भी सिल्क को मंगाता है, अफ्रीका से भी मंगाता है, सब कहीं से सिल्क को थोड़ा थोड़ा मंगाता भी है, ठीक है। हम लोग बहुत अच्छे हैं। जिसमें भारत में सबसे ज्यादा अगर कोई होता है तो दोस्त कौन सी है, बिल्कुल सही जवाब है आप सभी का, आंसर दे रहे हैं बी, बोम्बैक्स मोराई। याद कर लीजिए, वर्ल्ड में भी इसका डंका है, इंडिया में भी इसका ही डंका है, यानी आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा बी, ठीक है। चलिए आगे आते हैं, आगे हमारा क्या है, ये क्वेश्चन रहा, आंसर हो गया इसका बी। क्वेश्चन है ये, अ सेल स्वेल, एक सेल है जो फूल जाती है, कब? जब उसे एक सोल्यूशन के अंदर डाला जाता है। कौन सा सोल्यूशन में डालोगे जब आप सेल फूल जाएगी? जल्दी से आंसर दो। न्यूट्रल, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक, आइसोटोनिक, जल्दी से आंसर दो। हाँ बहुत बढ़िया प्रतीक। नहीं भाई सबने कहा था, मुझे सब याद है। <laughs> मैं सब सुन रहा था, मैं बाद में सब देखा हूं किसकी किसकी बातें थी उसमें, ठीक है। मृत्युंजय भी था, आकांक्षा भी थी, साहिल भी थे, हाँ देखे थे, मधुरिमा, बहुत अच्छे आंसर दे रहे हैं, कह रहे हैं सर हाइपोटोनिक, बिल्कुल सही कह रहे हो। अगर सेल को हाइपोटोनिक में डालोगे तो ये स्वेल कर जाएगी, ठीक है। अगर तुमने न्यूट्रल सोल्यूशन में डाला तो कोई इफेक्ट नहीं, लेकिन अगर तुमने हाइपरटोनिक में डाला तो ये क्या हो जाएगी, श्रिंक कर जाएगी। श्रिंक यानी कि दोस्त कैसी हो जाएगी, प्लाज्मोलाइज्ड, यानी अपने आप को पिचका लेगी। और वहीं अगर आइसोटोनिक में डालोगे तो नेट मूवमेंट जीरो होगा। क्या होगा, नेट मूवमेंट जीरो होगा। हाँ मूवमेंट होगा लेकिन नेट अगर पूछोगे तो जीरो होगा। क्या मेरी बात समझ गए? कह रहे हाँ सर समझ गए, चलो आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। आंसर हो गया इसका बी। क्वेश्चन रहा ये, क्वेश्चन बहुत अच्छा है ये दोस्त, क्वेश्चन फिशरीज से है, पहले पढ़ लेते हैं, पहले पढ़ो आप ही, <laughs> ठीक है, पहले आप ही पढ़ लो, ठीक है। आ, पलक, किस्सा पॉगर्ल्स, वाह भाई वाह, पल्लवी, अनुभव, शुभम, गौरव, आकांक्षा, भूमिका, बहुत बढ़िया, रेड स्पैरो, शाहिल, जल्दी से आ जाओ, बहुत बढ़िया, गौरी बच्चा बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, अंतरा, फरहान, चेतन, साहिल, आंसर दे रहे हैं सभी लोग। कह रहे हैं सर आंसर इसका जो लग रहा है हमें, जल्दी जल्दी, अरे तुम लोग लाइक नहीं किए हो ना सेशन को, हाँ लाइक करना होता है, लाइक तो फटाफट से करना होता है, जैसे ही आओ तुरंत लाइक कर दो। ये तो मेरे लिए एक छोटा सा प्यार भरा तोहफा होता है तुम्हारा, जो आते ही आते दे दिया जाता है। बहुत बढ़िया। अभी आंसर क्या हो जाएगा? आंसर दे रहे हैं सी, सही आंसर दे रहे हैं गंबूशिया। हम कह रहे हैं एक ऐसी फिश है जो मॉस्किटो के लार्वे को खाना पसंद करती है। ये तो बहुत अच्छी फिश है, ऐसी फिश को तो हमें पालना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए, क्योंकि दोस्त किसी के लार्वे को अगर मॉस्किटो के लार्वे को खा रही है, दैट मीन दोस्त हमारा एक तरीके से कहो कि बीमारियों से लड़ने की जो चीज है ना वो पैदा कर रही है, ठीक है, बढ़िया है। ऐसी फिश को हम लोग देखते हैं लार्विसाइडल फिशेस कहते हैं, ये कंट्रोल करती है मॉस्किटोज को। मेनली अगर फिश का एग्जांपल देखो तो गंबूशिया फिश है। कौन सी है? गंबूशिया। आंसर हो जाएगा C will be the right answer, ठीक है। क्वेश्चन है अगला, क्वेश्चन ये है कि जब भी आप देखते हो अपने घर में अपने छोटे से यूज करते हो पेंसिल, तो जानते हो ना, पेंसिल को हमने बहुत ज्यादा अपने दांतों से चबाया भी है छोटे पे दोस्तों, उसमें लकड़ी होती है। बताओ वो पेंसिल की लकड़ी जो होती है कौन से पेड़ से निकलती है? The tree that serve as raw material of the manufacture of the pencil. Pencil बनाने वाली लकड़ी का नाम बताइए भाई। हाँ <laughs> सही है साहिल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से जल्दी से। चेतन बहुत अच्छे, अनुभव बहुत अच्छे, पवन बहुत अच्छे। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर बी आंसर दे रहे हैं बहुत सारे बच्चे, कह रहे हैं सर जूनिपर्स की यूज करेंगे, बहुत अच्छे, आंसर एकदम से सही है आपका, बिल्कुल। ये दोस्त हमारी जो लकड़ी होती है ना, इसको हम लोग यूज करते हैं किसमें? पेंसिल को बनाने के लिए। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हमारा हो जाएगा बी, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये भी प्लांट फिजियोलॉजी से ही है, ठीक है। Paddy plant infected with the foot rot disease, एक डिजीज है जिसको हो गई है, जिससे कुछ प्लांट जो है टालर हो जाते हैं, काफी लंबे हो जाते हैं, and become which of the following hormone is secreted by the pathogenic fungus. वहां पर एक फंगस इंफेक्शन हो जाता है, वो फंगस ऐसा कुछ निकालता है, ठीक है, हार्मोन, जिससे कि प्लांट ज्यादा ही बड़े हो जाते हैं। उसका हार्मोन का नाम बताइए, उस हार्मोन का नाम बताइए। बहुत अच्छे भूमिका, दृश्य बहुत अच्छे, गौरी बहुत बहुत बढ़िया, फरहान बहुत अच्छे, मधुरिमा, प्रियंका, रेड स्पैरो, अमित, आरजू, ओकाइश बहुत अच्छे, पल्लवी बच्चा बहुत अच्छे, सही है, सही है। आंसर सभी ने सही दे दिया है। कह रहे सर क्या हो जाएगा? आइकॉन आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा जिब्रेलिन्स। जिब्रेला फ्यूजिकोराई नाम का दोस्त क्या है? ये हमारा फंगस है जो क्या कर देता है? फुलिश सीडलिंग कर देता है राइस में, और उसी से एक हमारा हार्मोन निकलता है जिसको हम क्या नाम देते हैं? जी ए थ्री बोलते हैं, जिब्रेलिक एसिड के नाम से जानते हैं। और कौन से थे वैज्ञानिक, कौन से थे? <laughs> कह रहे सर जी कुरुसावा, कुरुसावा आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर अगर आपने दे दिया, ठीक है, तो दोस्त आपको पांच रुपए का पुरस्कार मिलेगा। ये पक्का वाला है, ये पुरस्कार उधार रहेगा लेकिन हाँ मिलेगा पक्का। आंसर दे दो इसका, इस प्रश्न का उत्तर चाहिए, खूब आराम से पढ़ लो। सरल है, बहुत सरल है, बहुत बच्चे ए दे रहे हैं, बहुत बच्चे बी दे रहे हैं। ए और बी, ए और बी, बी देने वालों की संख्या कुछ ज्यादा है। नहीं दृश्य बच्चा सी तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है, क्रोमोसिस ऐसा कुछ नहीं होता। आंसर क्या हो जाएगा इसका? अगर तुमने पूरा क्वेश्चन पढ़ा है तो आंसर सही देते। If there is no availability of light for the long time the plant turn yellow, ठीक है, इसको हम लोग अलग चीज देते हैं, ठीक है, लैक ऑफ लाइट के चक्कर में ये येलो हुए हैं, ठीक है। लेकिन अगर कह रहे हैं येलो होना, ठीक है, अगर प्लांट येलो हो रहा है, if the plant turn yellow due to any other reason, जैसे न्यूट्रिएंट से हुए तो ये येलोइंग क्या कहलाएगी दोस्त? ये येलोइंग कहलाएगी हमारी क्या? क्लोरोसिस। तब क्या कहलाएगी? क्लोरोसिस। पहले हम तुम्हें बहुत बड़ा कंफ्यूजन दे रहे थे और उसका आंसर कुछ और हो जाता, क्या हो जाता ये नहीं बताएंगे क्योंकि उसमें भी कोई क्वेश्चन हो सकता बना हो, ठीक है। तो ये हमारा आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका बी, ठीक है, क्लोरोसिस हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी। याद करने के लिए ऐसे याद कर सकते हैं, नहीं मांगे सोना लोहा किस काम का, जाने मन जाने मन मोहब्बत। ये हमारे कुछ एलिमेंट हैं जो ज्यादातर हमारे जो सबसे ज्यादा क्या कॉज करते हैं, सबसे ज्यादा कॉज करते हैं दोस्त क्या? क्लोरोसिस, ठीक है, याद रहेगा, ठीक है। नहीं मांगे सोना लोहा किस काम का है, जब जाने मन से मोहब्बत कर बैठे हो तो सोना लोहा किस बात की। आंसर फिशरीज से है। क्वेश्चन है, catch of the day begins with the cleaning, icing and freezing of the fish as soon as the possible. मालूम है फिश पकड़ने के बाद सारे काम करना पड़ता है। हम कह रहे हैं स्मोकिंग टेक्नोलॉजी होती है, ये इसमें से किसमें बिलोंग करती है? ये फिश farming से या एक्वाकल्चर से, फिश प्रिजर्वेशन से या फिश के हार्वेस्टिंग से या सारे के सारे सभी से? आंसर देंगे। Fish farming, aquaculture, fish preservation, harvesting या फिर ऑल ऑफ these. Answer दो। पैसा बच्चा आपको मिल जाएगा, पैसा जो है सब उधार हो रहे हैं, ठीक है, मैं सारे के सारे चुका दूंगा, प्रॉमिस you. आंसर सी देने वाले बहुत बच्चे सही कह रहे हैं भाई। अगर कभी आपसे साल्टिंग कह दे तो कह दो सर प्रिजर्वेशन है, कभी आपसे कैनिंग कह दे प्रिजर्वेशन है, सन ड्राइंग कह दे, ठीक है, सन ड्राइंग तो भी आपका क्या है, आपका प्रिजर्वेशन है। ओवन ड्राइंग कह रहे सर प्रिजर्वेशन है, फर्मेंटेशन प्रिजर्वेशन है, स्मोकिंग, स्मोकिंग दोस्त ये जो सामने दिख रहा है प्रिजर्वेशन है। ये सारे के सारे प्रिजर्वेशन के ही तरीके हैं दोस्त जिसको हम लोग अपनाते हैं किसमें, फिश को प्रिजर्व करने के लिए लॉन्ग टाइम के लिए। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? आंसर सी हो जाएगा, सही जवाब है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, all India coordinated research project on dry land agriculture, जिसको हम लोग बोलते हैं ए आई सी आर पी, किस पे? पीडीए। यानी दोस्त ये कब आया था? आंसर देंगे पचपन, साठ, पैंसठ या फिर सत्तर। ए आई सी आर पी हमारा ड्राई लैंड agriculture पे कब आया था? आंसर देंगे जल्दी। अरे एकदम से तुम पिंकी के चक्कर में पड़े हो, पिंकी प्रॉमिस क्या होता है? <laughs> देखिए मृत्युंजय कह रहा है ब्लैक प्रॉमिस। भाई ये मेरा ना एकदम सच्चा प्रॉमिस है, ठीक है। पिंकी प्रॉमिस तो ऐसा वाला होता है, टूट जाता है, ये टूटेगा नहीं, ये टूटेगा नहीं। आंसर दे रहे हैं बहुत सारे बच्चे डी, बहुत अच्छे। आंसर हो जाएगा क्या? बिल्कुल सही है, डी जवाब एकदम से सही है, सत्तर सत्तर सत्तर, बहुत अच्छे। शरद, सोनम, गोमित, आंसर सही है। अमित बच्चा, आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हमारा हो जाएगा डी, उन्नीस सौ सत्तर, ठीक है, गुड।
क्वेश्चन रहा ये आपके सामने, बताओ which kind of anti transpirant use for film forming and reduce crop losing in rice crop. सीधी बात है, बहुत सिंपल, बहुत बढ़िया आंसर। जब ये क्रॉप लॉजिंग देखा ना, आधा क्वेश्चन यहीं से हमारा क्या हो गया, सॉल्व हो गया। जल्दी से आंसर दो। सोडियम, सिलिकॉन, नाइट्रोजन या फिर जिंक या फिर दोस्त नन ऑफ दीज. आंसर सभी का सही है, एक साथ लगा के कह रहे सर सब लोग बी लगा देंगे, सिलिकॉन लगाएँगे, बिल्कुल सही कह रहे हो। एक तो फिल्म फॉर्मिंग से समझ में आ गया था, दूसरा क्रॉप लॉजिंग जैसे ही देखा, राइस देखा तो दोस्त फिर तो क्लियर हो गया क्या सिलिकॉन ही होने वाला है। आंसर क्या हो गया दोस्त, ये हमारी पेनिकल्स को क्या देता है, थोड़ी सी मजबूती देता है, रेजिस्टेंस थोड़ा सा प्रोवाइड करता है आउटर एनवायरनमेंट से, कौन, सिलिकॉन। इसीलिए हम लोग राइस फील्ड के लिए इसे बेनिफिशियल इंसेक्ट, बेनिफिशियल एलिमेंट के रूप में रखते हैं। सोडियम, सिलिका, कोबाल्ट और वेनेडियम, कोबाल्ट और वेनेडियम, ये थोड़े से दोस्त हमारे कैसे एलिमेंट हैं, ये हमारे एलिमेंट ऐसे हैं जो हमारे बेनिफिशियल कहलाते हैं। अगर तुमसे कभी पूछा जाए वेनेडियम, वेनेडियम इतना इंपॉर्टेंट है दोस्त, इसको मॉलिब्डेनम के साथ अगर कभी तुम जो है एक्सचेंज कर दो ना तो बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। मॉलिब्डेनम और वेनेडियम को एक्सचेंज भी कर दिया जाता है, ठीक है, बहुत सारे केसेस में ये सेम वर्क करते हैं, ठीक है। चलो आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन। इन टोमेटो, टमाटर में एंटी फ्रीज जो जीन है, टमाटर में एंटी फ्रीज जीन, इसको कहां से लाके ट्रांसफर किया गया है? एंटी फ्रीजिंग। अच्छा, ये पोलिक्लियोथर्मिक होते हैं, कौन? जो हमारे एक्वेटिक इंसेक्ट होते हैं, इसलिए तो थोड़ा सा आप हमें आंसर क्या है आपको पता ही है, कह रहे सर आप ये पढ़ाओगे नहीं, इसके बारे में आप बताओगे नहीं, agriculture है, <laughs> ठीक है, ये जो है प्रतिभा मैम का केस है, सर आप जो है आंसर तो पहले क्लियर कर दिए हैं। आंसर क्या हो जाएगा? सही जवाब है। आंसर क्या हो जाएगा? फिश, सही है। एंटी फ्रीजिंग जीन हम कहां से लेके आए टमाटर में डालने के लिए दोस्त? हम लोग फिश से लेके आए, सही जवाब है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ए जवाब एकदम से सही होगा। ये रहा प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने इससे पहले इसे किया होगा, एक बार पढ़ लीजिए। आपने मपेडा का नाम सुना होगा, marine product export development authority, ठीक है। ये स्टैब्लिश होता है act of parliament during the 1972 बन के आता है। और ये मेनली इसका हेडक्वार्टर की बात करो, इंस्टीट्यूट लोकेटेड कोची में इसका क्या है, हेडक्वार्टर बना हुआ है। हमने कुछ नहीं जानना, हमको जानना है ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में वर्क करता है, किस मिनिस्ट्री के अंडर में वर्क करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा, इसे एकदम लिख लीजिएगा, ये क्वेश्चन आएगा। आंसर दो। दिव्या, अमित, आइकॉन, मधुरिमा, अंकिता, अमित, चेतन, बहुत अच्छे। क्यूट हर्षु, दिव्या बहुत अच्छे, अनुभव बहुत अच्छे, गौरव, मधुरिमा, आकांक्षा, सोनम, दामिनी, भूमिका, हाँ सही है, सही है। आंसर सभी ने लगा दिया है। कह रहे सर आंसर लगाएँगे ई। यार तुम लोग इतने सही, इतने क्वेश्चन कैसे सही कर सकते हो?
बहुत सही है, एकदम सही जवाब है। Ministry of commerce and industry के अंडर में ये काम करती है। किसके? बहुत सारे बच्चों को ना ये थोड़ा सा लगता है कि agriculture के सर agriculture होएगा, नहीं दोस्त, ये आंसर इसका ई ही है, सही है। ओ माय गॉड, ये लग गया था पहले ही। मैं कहूँ इतना इतना कैसे आप लोग इंटेलिजेंट हो गए, ये इतना बढ़िया क्वेश्चन कैसे पकड़ लिया। <laughs> क्या यार, एक क्वेश्चन है, ये फिशिंग क्राफ्ट से है। कह रहे एक सिंपलेस्ट टाइप की एक फिशिंग क्राफ्ट है, ठीक है, जिसको हम लोग बहुत अच्छे से यूज करते हैं। कर्व होती है थोड़ी सी, लकड़ी की बनी हुई होती है और एक दूसरे से जुड़ी होती है, किससे? फ्लोटिंग राफ्ट से जुड़ी हुई होती है। ये ईस्ट कोस्ट पे इंडिया में बहुत ज्यादा फेमस है। कौन सी है? अगर सिंपलेस्ट टाइप पूछोगे ना दोस्त, इसमें सिर्फ एक ही है जो सबसे सिंपल है, आंसर देंगे, ठीक है। हाँ हो गया भाई दिव्या, हो गया, ठीक है। मैं देख नहीं पाया, मैंने आंसर पहले वो स्लाइड से हमसे हो गया है तभी मैं खुद चक्कर में पड़ गया यार। इतना इंटेलिजेंट एक भी बच्चा गलत नहीं कर रहा। ई ई ई कुछ तो कम से कम आते ही ना। अच्छा पोल कभी अगर तुम डालो अपने टेलीग्राम पे भी कभी डालो, अगर आप कुछ भी लिख दो, कुछ भी, तुम सबसे सरल क्वेश्चन पूछ दो, भारत का प्रधानमंत्री कौन है, ठीक है, और तुम ये पोल डाल दो, इसमें तुम चार ऑप्शन दे दो, ठीक है, चार ऑप्शन दे दो, और नाम ऐसा करो नरेंद्र मोदी पहले नंबर पे और बाकी चार जो है स्वर्गीय वाले लगा दो, तब भी देखना भाई उसमें से इसमें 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 तुम्हें कम से कम दस पंद्रह लड़के देखी जाएँगे कि ये आंसर लगा देंगे, जबकि नरेंद्र मोदी इतना फेमस है, पता नहीं कहाँ से आते हैं ये लोग। देखा है, अक्सर देखा है हमने, ठीक है। सरल पोल डाल दो तुम, उसमें भी एक आध आ ही जाएँगे, और उसमें अगर तुम लिख दो नहीं पता, ठीक है, नहीं पता लिख दो ना, ये भी लगा देंगे, कहेंगे सर नहीं पता, ठीक है। बिहार के किसी बच्चे से पूछ लो कौन है इस समय प्रधानमंत्री, नीतीश कुमार, आई तो बताते हैं। आंसर इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, कैटामेरन टाइप, ठीक है, कैटामेरन टाइप इसका आंसर हो जाएगा। ये सबसे सिंपलेस्ट टाइप हमारी होती है, A will be the right answer, ठीक है। चलो आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन बताओ। Conoldi Went theory is successfully explained. जो हमारी कोनोल्डी और वेंट थ्योरी है ये सक्सेसफुली किस चीज को एक्सप्लेन करती है? फोटो रेस्पिरेशन को, फोटोट्रोपिज्म को, पीरियोडिज्म को, या फिर फोटो मॉर्फोजेनेसिस को, या फिर कोई नहीं? आंसर दो। हाँ आंसर दो। कई सारे मीम आते हैं भाई, मीम आते हैं, वायरल हैं अच्छे खासे। आंसर सही है, यहाँ डी आंसर दे रहे हैं, फोटोमॉर्फोजेनेसिस गलत है। अगर तुमने डब्ल्यू एफ बेंट का नाम भी सुना होता ना, डब्ल्यू एफ बेंट, तो तुम सही कर देते। एक्चुअली में ये ऑक्सीजन से रिलेटेड थे। किससे रिलेटेड थे? ऑक्सीजन से। कहोगे सर ये ऑक्सीजन से कैसे रिलेटेड थे? इन्होंने बहुत बढ़िया एक्सपेरिमेंट करे थे, लेकिन दोस्त ये अकेले नहीं किए थे, इन्होंने इनके साथ में किए थे, ठीक है। अब दोस्त जैसे ही हमने ऑक्सीजन नाम सुना ना, तो इसमें सिर्फ एक ही चीज है जो हमारी ऑक्सीजन से रिलेटेड, वो कौन सी है? फोटोट्रोपिज्म। कौन सी है? फोटोट्रोपिज्म। याद है ना, प्रकाश की तरफ क्या मूव कर जाना। आंसर इसका हो जाएगा बी। एक्चुअली में आंसर था बी, और आपको क्या लगा? <laughs> कुछ भी कह रहे सर, हम तो कुछ भी लगा देते हैं, हमको तो तुक्का लगाने से मतलब हमने कभी ये नहीं देखना होता है कि आंसर क्या होगा, हमको क्या लग रहा है इज इंपॉर्टेंट, क्या होगा <laughs> ये तो जरूरी नहीं है, आंसर इसका बी होगा, ठीक है। चलो आ जाओ अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि बताओ कितने किलो आइस की जरूरत पड़ेगी अगर आपके पास में एक किलो मछली है, ठीक है, एक किलो मछली है। अब उसको दोस्त प्रिजर्व करने के लिए आइस किया जाता है, आइसिंग की जाती है। क्या करना है? कुछ नहीं दोस्त, उसको जो है आपको हैंडलिंग प्रॉपर करनी है, और जब भी आप किसी भी उसे जो क्रेड में रखने जा रहे हो वहां पर पहले आइसिंग करोगे, ठीक है। तो बताओ कि एक किलो आपकी मछली के लिए कितने किलोग्राम आपकी आइस की रिक्वायरमेंट होती है पर केजी ऑफ जो हमारा है फिश के लिए, कितनी जो है हमारा जरूरी होगा आइस पर के पर केजी हमारा फिश जो है स्टोरेज के लिए कितने केजी आइस की जरूरत होगी? तुक्का लगाओगे, मुझे पता है, <laughs> मुझे पता है तुम तुक्का लगाओगे, लेकिन भैया इतना अच्छा तुक्का लगाना भी तो बड़ी बात है। सी आंसर देने वाले बहुत लोग हैं, प्रियंका बच्चा बहुत सही, आंसर सभी का सही है, ठीक है। अच्छा हम लोग एक और अपनी मेंटालिटी रखते हैं, ये सोचते हैं कि क्या करें जो सर ऑप्शन ना थोड़ा सा अजीब दिख रहा हो, अजीब नॉर्मल, इसमें कोई पॉइंट वॉइंट नहीं, क्या ही था सर पॉइंट लगाते आप सर यहाँ पांच भी तो लिख सकते थे, नहीं लिखा सर ने, कुछ ना कुछ तो सोचा होगा, यही सोचा होगा, यही आंसर है ना, इसको ऐसे ही रख देते हैं <laughs> उसको थोड़ी छेड़ देंगे। तो दोस्त ऐसा ही कुछ आंसर होगा। <laughs> दिमाग तो लगाते हो तुम लोग, दिमाग का प्रयोग तो तुम हंड्रेड परसेंट कर रहे हो, बस पेपर में और कर लेना। आंसर सी एकदम सही था, ठीक है <laughs> आंसर सही, ठीक है। आओ अगला क्वेश्चन। एक हमने स्टेट फिश पूछी है बिहार की, बिहार की स्टेट फिश बचा, बतानी है आपको, इसमें से कौन सी है? A B C D E. हाँ अच्छा पता था, अरे तब तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अक्कड़ बक्कड़ भी होता है, हाँ गौरी बच्चा अक्कड़ बक्कड़ भी करते हैं <laughs> बहुत सारे। लो ये नया आया आंसर, आंसर, आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा क्लेरियस ब्रेटिकस। क्या है हमारी आंसर ए जो है दोस्त, ये बिहार की हमारी क्या है, स्टेट फिश है। भाई थोड़ी थोड़ी ना हमने आपको स्टेट फिश का एक छोटा सा ज्ञान दिया था, अगर नहीं याद है तो अभी हम 16 तारीख को लेके आ रहे हैं आपके लिए फिशरीज की मैराथन, उसको सेशन को लाइक कर लेना है, फिर तो वहां पे हम सारी चीजों को कवर ही कराएंगे, ठीक है। चलो अच्छा, आपको पता है जो चीज हमने कल कराई थी इसके हमने आपको लगभग 150 क्वेश्चन दिए हैं। किसके सर? सेरीकल्चर के। कहाँ दिए हैं, कहाँ दिए हैं पता है ना? टेलीग्राम जो हमारा 20 डेज हार्ड चैलेंज का टेलीग्राम है ना, नहीं है तो दोस्त वो देखो लिंक लगी हुई है, देखो कहां पर, कमेंट बॉक्स में, यहां से जाना, ये आपको सारी पीडीएफ मिल रही है। तो दोस्त ये पीडीएफ तो ले ही लेना, साथ में आपको एक काम और करना है, वो ये है कि वो जाके 150 क्वेश्चन एक बार सॉल्व कर लेना, पूरे के पूरे सेरीकल्चर से ही है, ठीक है, याद रखे। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए, साइटोकाइनिन। हमने कहा येलो कलर इन मेज, मेज में येलो कलर बनाने के लिए कौन जिम्मेदार है? तो दोस्त साइटोकाइनिन। अच्छा एक हम और बात बताएं, साइटोकाइनिन जो हमारा क्या है, प्लांट ग्रोथ हार्मोन है, और ग्रोथ में भी कैसा प्रमोटर है। और साइटोकाइनिन में दोस्त आपका स्कूग एंड मिलर का नाम सबसे पहले आता है, क्योंकि दोस्त इन्होंने ही खोजा था। नेचुरल की अगर बात करें तो जीआरटी ने दोस्त जो सब नेचुरल होती है, इसको हेयरिंग जो आपका जो है, ठीक है, कोलोप्टाइल ऑफ ओट, इससे क्या सबसे पहले निकाला गया था। इसके अलावा आपके बाकी जितने भी हैं, जैसे काइन, काइनेटिन पढ़ते हो, ये हमारे कैसे सिंथेटिक में आते हैं। और ये जो मेनली साइटोकाइनिन है, ठीक है, इसका मतलब ही होता है मोर डिवीजन। मोर डिवीजन का मतलब मोर ग्रोथ। ये सेल के ग्रोथ को लेके थोड़ी सी क्या है, ये हमारी मानी जाती है, हार्मोन माना जाता है। साइटोकाइनिन लेटरल ग्रोथ को ज्यादा बढ़ाता है, जैसे ऑक्सिन जो था वो आपकी एपिकल ग्रोथ यानी लंबाई को ज्यादा बढ़ाता था, और ये हमारा चौड़ाई यानी छैलने के लिए थोड़ा सा ज्यादा जिम्मेदार माना जाता है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा हमारा ए, ठीक है। क्वेश्चन जिसको छोड़ा था ना अभी हमने, अब उसको पकड़ने का ट्राई कर रहे हैं। There is no availability of light for long time, the plant turn yellow. What is yellowing of plant due to lack of light? Lack of light से जो येलोइंग हुई है इसको क्या बोलेंगे, इस प्यार को क्या नाम देंगे बताओ। क्या गजब तरीके से कवर करवाया सेरीकल्चर सर जी का फेमस डाय। अरे नहीं भाई, इटियोलेशन, यही यही छुड़वाया था, बहुत बढ़िया शुभम बच्चा, यही हमने कल, ये अभी थोड़ी देर पहले छुड़वाया था ना, यही था इटियोलेशन, ठीक है। लैक ऑफ लाइट के कारण जो येलोइंग हो जाती है उसको हम लोग इटियोलेशन नाम देते हैं। गजब है। तुम अभी सेशन को पता है बहुत सारे बच्चे लाइक ही नहीं किए, पढ़ रहे हैं लेकिन पता नहीं हमको पसंद नहीं करते। <laughs> कर लियो, ठीक है, कर लियो हमको पसंद थोड़ा सा। आंसर हो जाएगा ए।
अगला question, Which of the following is the process in which nutrient rich water bodies support to dense plant population like algal bloom? अब देखो एल्गल ब्लूम जैसी चीज आ गई है तो सीधी बात है ये ऑक्सीजन को क्या करेगी, खुद ही खींच लेगी इसकी जड़। जब खींच लेगी तो दोस्तों अब क्या होगा, एनिमल्स जो हमारे पूरे टोटल किस पे डिपेंड थे, ऑक्सीजन पे डिपेंड थे, डिजोल्व ऑक्सीजन पे, वो तो मरेंगे ही मरेंगे, तो resulting in the diversity loss, इससे बायोडाइवर्सिटी लॉस होगी। इस, इस प्रोसेस को क्या नाम दिए, इस प्यार को क्या नाम दूं बताओ? एक्सटिंक्शन, यूट्रोफिकेशन, बायोमैग्निफिकेशन, पॉल्यूशन या फिर दोनों? आंसर दो। न्यूट्रिएंट रिच वाटर बॉडीज, गजब है। Nutrient rich water bodies, answer क्या लगाएंगे? बायोमैग्निफिकेशन पता क्या होता है, ये टॉक्सिसिटी जो हम लोग डाल रहे हैं, इसके बाद हम ही लोग खा पी रहे हो, खा पी रहे हो तो हमारी बॉडी में डिपॉजिट हो रही ना, तो इसको बोलते हैं क्या, बायोमैग्निफिकेशन, ठीक है। हम लोग बायोमैग्निफाइड हो रहे हैं। कैडमियम सबसे ज्यादा खराब होता है। तो पता है सीवेज वाटर को क्यों हम लोग नहीं यूज कर पाते हैं किसी जगह पर इरिगेशन में, क्योंकि दोस्त उसमें ना एक बड़ा गंदा एलिमेंट है, वो है कैडमियम, जो बहुत गंदा है दोस्त, ये प्लांट की ग्रोथ में सपोर्ट नहीं करता, इसलिए उसको हम लोग क्या करते हैं, उसके चक्कर में हम लोग सीवेज वाटर को कभी भी इरिगेशन में यूज नहीं कर पाते ज्यादा अमाउंट में, ठीक है, थोड़ा लिमिटेड है तो कर सकते हैं। आंसर यहाँ पर सभी का सही है, B will be the right answer, eutrophication, ठीक है, क्या हो जाएगा, eutrophication. Nutrient rich water body लिख दिया, बस खत्म हो गया आंसर यहीं पर, ठीक है। क्वेश्चन है अगला, Such element are necessary for the formation of amino acid. Amino acid जैसे कि मिथियोनिन, सिस्टीन और दोस्त हमारी क्या है, सिस्टाइन, इसको बनाने के लिए कौन सी जिम्मेदार है, आंसर दो, आंसर दो। सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड इनको बोलते ही हैं, ठीक है, मैं गलत बोल गया, खत्म हो गया क्वेश्चन, कोई नहीं, आंसर तो निकल ही गया तो जान लो, अब कोई बात नहीं। अब तुम अगर सल्फर कंटेनिंग विटामिन अगर हमें एक बता दो ना, तो भाई गारंटीड मैं आपको पांच रुपए का इनाम अब दे दूंगा इसमें, अगर सल्फर कंटेनिंग आप अमीनो एसिड की जगह विटामिन बता दो। कोई है जो बता दे? कोई है जो बता दे? नहीं बताएगा, मुझे पता है। बायोटिन कौन सी है? बायोटिन। ये क्वेश्चन अगर आ जाए ना दोस्त तो बहुत सारे बच्चे ना कर पाए। बायोटिन है, याद कर लेना दोस्त, ये क्या है, सल्फर कंटेनिंग हमारी <laughs> विटामिन, ठीक है। हाँ आंसर हो गया, मोए मोए, कोई नहीं। क्वेश्चन आपका आंसर क्या है इसका, डी है। अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। प्रश्न है, which of the following will be launched by the civil aviation ministry for the export in agriculture? Agriculture export के लिए हमने सिविल सिविल एविएशन ने एक चीज रिलीज की है, ठीक है, वो क्या है, इधर से उधर किसी चीज को लेके जाना। अब बताओ क्या है, कृषि उड़ान, किसान उड़ान, फार्मर उड़ान <laughs> या फिर दोस्त उड़ान। कह रहे सर ये तो प्रतिभा मैम है। आंसर दो, which of the following will be launched by the Civil Aviation Ministry of Export in Agriculture?
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, एक नंबर, एक नंबर, बिल्कुल सही कह रहे हो भाई। आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर लगा रहे हैं ए, ए, बी भी लगा रहे हैं, बी नहीं होगा, किसान उड़ान नहीं दोस्त, इसे बोलते हैं क्या? कृषि उड़ान। क्या बोलते हैं? कृषि उड़ान। आंसर हो जाएगा ए, ठीक है <laughs> ठीक है, ये आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, कृषि उड़ान, ठीक है। चलो क्वेश्चन ये रहा, ये डिजीज है एक, किसकी? प्रोटोजोअन डिजीज है, और ये मेनली किसमें होती है? फिश में होती है। इसमें होता क्या है, इसमें फिश में, फिश डिजीज में टेल जो है हल्की सी, जो इसकी पूंछ है ना, पूंछ यानी दोस्त इसके कॉडल फिन्स, ये वाले हल्के से बेंट हो जाते हैं, तिरछे हो जाते हैं। Deformity of the mouth area, mouth area में थोड़ी सी डिफॉर्मिटी हो जाती है, ठीक है। And blackening of the tail area the main symptom, और जो ब्लैक एरिया, एरिया पीछे वाला है ये हल्का सा कैसा हो जाता है, ब्लैकनिंग यानी ब्लैक हो जाती है, ठीक है। अब ब्लैक हो जाने के कारण हम लोग इस सिम्टम, एक डिजीज का सिम्टम है वो प्रोटोजोअन डिजीज है। अब जल्दी से बताओ वो कौन सी है। डॉर्सल फिन सबसे ऊपर पाए जाते हैं और सबसे पीछे हमारे कॉडल फिन्स, ऐसे pelvic fin, pectoral fins, anal fins, ऐसे पाँच तरीके के टोटल फिन्स होते हैं। किसमें? हमारा जो मछली होती है ना इसमें, ठीक है। पीछे वाले फिन को हम लोग कॉडल बोलते हैं, सबसे ऊपर डॉर्सल होते हैं, पीछे से थोड़ा सा नीचे होते हैं उसे एनल फिन्स बोलते हैं, आगे की तरफ और नीचे के साइड जो होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, उनको हम लोग बोलते हैं पेल्विक, और ऐसे जस्ट थोड़ा सा ऊपर पेक्टोरल, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर दोस्त हमारा हो जाएगा यहाँ पर डी, ई, ई का मतलब सबसे लास्ट, ठीक है। वेल्डिंग डिजीज, क्या बोलते हैं? वेल्डिंग डिजीज। और ये क्या है? प्रोटोजोअन डिजीज है। बहुत सारे बच्चों ने आंसर गलत किया, अरे कोई नहीं किया सही, ऐसे बोलो कोई नहीं किया। E will be the right answer. इसको स्क्रीनशॉट लेके रख लेना दोस्त, डिजीज से सिम्टम से क्वेश्चन इस समय बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं हर एक एग्जाम में, आपको यहां पर इसे याद कर लेना है, ठीक है। अगला question, silk worm Bombyx mori is कैसी है? कल हमने बताई थी, अगर इसको आज गलत कर दिया ना तो फिर बहुत गलत हो जाएगा भाई, इसको सही करना है। मोनोफोगस, ओलिगोफेगस, हिट्रोफेगस या फिर पॉलीफेगस। बॉम्बैक्स मोराई, आंसर दो, आंसर आंसर सही है। अच्छा अभी बहुत बढ़िया यार, सही है, ए आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही है। अब तो सोचना भी नहीं पड़ेगा भाई, ये मोनोफेगस सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज को खा रही थी, किसको? अरे मोरी कल्चर से जो हम लोग क्या करते हैं, सहतूत के पेड़ को कल्टीवेट करते हैं सिर्फ उसे। इसकी और एक बात है, इसको हम लोग इंडोर रेयरिंग में भी करते हैं, इंडोर रेयरिंग में ही करते हैं। इसकी आउटडोर रेयरिंग अब करने लग गए, मोस्टली नहीं होती है। भारत में सबसे ज्यादा अगर कोई सिल्क का प्रोडक्शन है तो दोस्त वो कौन सी है? बॉम्बैक्स मोराई का ही होता है, ठीक है। आंसर यहां पर हो जाएगा ए। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन दोस्त है हिडन हंगर क्या होता है, हिडन हंगर क्या होता है, इस पे हमने ऑप्शन लगा के रखे हैं, ठीक है, नन ऑप्शन नहीं है, मैं पहले बता दे रहा हूँ। एक दो तीन चार, डिफरेंशिएशन के लिए कलर चेंज कर दिया है, आंसर दे दो आराम से। हिडन हंगर किसे बोलेंगे? बी आंसर बहुत दे रहे हैं, एक बच्चे ने कोई ढेर भर लिखा है, अमित ने। एमएससी एंट्रेंस में कौन कौन से क्लियर होंगे? साहब सब कुछ क्लियर होगा बच्चा। प्रियंका बहुत अच्छे, दिव्या, आशीष, दामिनी, अंतरा, अनुभव, पराग, पल्लवी, नरोत्तम, सुशेन। आंसर क्या हो जाएगा? तो सभी के आंसर बी दे रहे हैं और उनको लग भी रहा होगा भाई सीधी सीधी बात है, हम कह रहे हैं यील्ड का रिडक्शन हुआ है may occur without appearance of deficiency of symptom, symptom कोई दिखा ही नहीं दोस्त, ऐसा ना हम खाते जा रहे हैं, ठीक है, खाते जा रहे हैं, यील्ड हमारे हो नहीं रही, खाते ही जा रहे हो, हिडन हंगर है दोस्त ये, यही क्या हिडन हंगर दोस्त। ये आंसर क्या हो जाएगा? B will be the right answer. सभी का जवाब एकदम लाइन लगा के एकदम से सही है, बहुत अच्छे, ठीक है। चलो अगला question, the tendency of natural ecosystem to resist the change and remain the state of equilibrium. Changes को क्या करना, रेजिस्ट करना, इसको हम लोग क्या नाम देते हैं? आंसर दो। The tendency of the natural ecosystem to resist change and remain in the state of equilibrium. सही है, ये भी ठीक है, ठीक है। अच्छा दामिनी कह रही है सर इतने दिन बाद मेरा नाम लिया, तुम्हारा नाम कितने बार लिए हैं, ठीक है। अनुभव कहाँ हुआ, तुम आंसर काहे नहीं दे रहे हैं? दो भैया, तुम्हारे आंसर के लिए तो हम रुके हैं इतनी देर से। होम्योस्टेटिस आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। होम्योस्टेटिस का मतलब क्या होता है, हम लोग रेजिस्ट करते हैं अपने चेंजेस को, जैसे हम अपने टेम्परेचर के चेंजेस को बहुत रेजिस्ट करते हैं। क्यों? जैसे ही हमें ठंडी लगने लगती है तो दोस्त हम स्वेटर पहनते हैं, क्योंकि हमें अपना टेम्परेचर मेंटेन करना है। नहीं है तो दोस्त हम तुरंत क्या करेंगे, शिवरिंग करने लगते हैं। ज्यादा गर्मी हुई तो स्वेटिंग करने लगते हैं, या तो एसी में भागेंगे। क्यों? क्योंकि हमको अपना टेम्परेचर मेंटेन करना है। हम लोग होम्योस्टेटिस यानी कि दोस्त जब भी आप बाहरी टेम्परेचर को क्या करते हो, रेजिस्ट कर रहे होते हो दोस्त, इसे बोलते हो होम्योस्टेटिस। आंसर क्या हो जाएगा? A will be the right answer, सही जवाब हो जाएगा ए।
ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन तो हो गया खत्म। अब जल्दी से स्कोर बताओ बाबू भैया कितना हुआ तुम्हारा आज, जरा आज स्कोर बताओ कितना हुआ है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा सेशन कैसा लगता है तुम्हें, ठीक है। और हाँ, जो हम फिशरीज का लेके आने वाले हैं उसको आप लाइक कर देंगे। देखो अगर उससे पहले मेरा लैग कल्चर लग जाता है तो मैं आपको जल्दी से उसका इन्फॉर्म करता हूं जैसा जो होगा। स्कोर सभी को शेयर करना है और आपकी कमेंट्स बहुत अच्छी थी, that was really too much nice. अगर आप मेरे साथ जुड़ के किसी भी बैच में अगर पढ़ना चाहते हो तो आप पढ़ सकते हो। अड्डा 24/7 का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा अभी के अभी, ठीक है। अगर दोस्त आप जानते हैं कि आप बिहार बीएओ की तैयारी आप करना चाहते हैं, ठीक है, तो बिहार बीएओ का बैच बाइलिंगुअल यानी दोस्त दोनों भाषाओं में हिंदी इंग्लिश, एक तरफ हिंदी एक तरफ इंग्लिश आपकी ऐसी रहेगी। अगर आप मेरे साथ जुड़ के करना चाहते हैं, ऑल कोर्सेज को सिलेक्ट करिएगा, गवर्नमेंट जॉब एग्जाम agriculture. पहले आप ऐप को डाउनलोड करेंगे, all courses government job exam agriculture select करने के बाद IBPS AFO का दोस्त फाउंडेशन कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तेईस जनवरी से लाइव क्लासेस प्री और मेंस की हो जाएंगी। आज अगर अभी करते हो तो दोस्त आज आपको डिस्काउंट जो है वो कितना मिलने वाला है आप देख लीजिएगा, वाई सात सौ तिरासी ए जैसे आप लगाओगे 80% ऑफ हो चुका है दोस्त। आपको अब पहली बार आपको ये बैच जो है मात्र मात्र कितने रुपए में दोस्त, 3850, यानी दोस्त अभी आपके लिए ऑफर अभी अभी जस्ट आया है, आप इसमें एनरोल कर लीजिए वाई सात सौ तिरासी ए कोड के साथ में। प्री और मेंस दोनों सारी पीडीएफ आपकी दोस्त, ठीक है। फाउंडेशन कोर्स बेहतरीन तरीके से आप जुड़ के तैयारी कर सकते हो। अगर आप मेरे साथ बीएओ में जुड़ना चाहते हो तो बीएओ का बैच भी आ चुका है। बीएओ का बैच दोस्त ये रहा, देखो बिहार बीएओ एसएडीओ, ठीक है, दोनों इसमें आपकी रहेंगे बैचेस, ठीक है, एक साथ कंबाइंड तैयारी आपकी। और ये बैच आपका अभी सबसे कम रुपए में है दोस्त, वो हम बता देते हैं आपको। अगर आप इनरोल करना चाहते हैं Y seven eight three A जैसे आप अप्लाई करोगे ये आपको मात्र मात्र 2850, ठीक है, 2850 में आपका क्या इनरोल हो जाएगा। अगर आपने कोड लगाया वाई सात सौ तिरासी ए तो जल्दी से जाओ ये कोड लगाओ। और ये दोस्त बैच का आज सबसे ज्यादा 80% ऑफ आपका आ चुका है। और जो बच्चे तैयारी करना चाहते थे और अभी तक सोच रहे हैं तो दोस्त आपको क्या करना है, वाई सात सौ तिरासी ए कोड लगा के इसमें इनरोल कर लेना है। नीचे कॉइन्स मिलेंगे, कॉइन्स को यूज कर दीजिएगा, 2850 पे क्या इनरोल हो जाएगा। इसमें आपको जीएस है, ठीक है, बिहार स्पेशल है, ठीक है। इसके अलावा दोस्त आपकी हिंदी है, ये आपकी बिहार अड्डा 24/7 की फैकल्टी आपको यहाँ पर आपको रिकॉर्डेड क्लास आपको प्रोवाइड होंगी, ठीक है। ये आपकी जिस दिन आप लोगे उसके बाद मतलब आज बारह तारीख है, तेरह चौदह, चौदह तारीख तक आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, ठीक है। और दोस्त इसके अलावा यहाँ पर agriculture के जितने भी फैकल्टी यानी दोस्त Akash sir, Krishna sir, Sandeep sir, Heena ma'am, Pratibha ma'am और मैं स्वयं, सभी लोग इसमें क्या लाइव आपको क्लास देने वाले हैं। इसका कोई बैच दूसरा नहीं आएगा। तो दोस्त अभी अल्टरनेटिव नहीं है आपके सामने, 80% ऑफ आ चुका है, आपके लिए इंतजार था जो आपको बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर इसका प्राइस कम करिए कम करिए, दोस्त प्राइस कम हो चुका है, एट टू एट फाइव जीरो में ये बैच इनरोल हो रहा है। आज कर लीजिए दोस्त, आपके पास बहुत अच्छा बेहतरीन मौका है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप सीवीटी पीजी की D triple S B SO यानी हॉर्टिकल्चर की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी बैच में अगर आप इनरोल करेंगे आज तो आपको बहुत मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। स्पेशल आपका कोड बन चुका है, ठीक है, वाई सात सौ तिरासी ए।
ठीक, कैसे आपको इनरोल करना मैंने आपको बता दिया है। मात्र थ्री थाउजेंड में दोस्त आपको दिख रहा है ना, ये मात्र आप जैसे इनरोल करोगे टू नाइन डबल जीरो में आपका डी ट्रिपल एस बी भी हो जाएगा, डी ट्रिपल एस बी भी इनरोल हो जाएगा। ठीक, कॉइन्स को यूज करिएगा, बेहतरीन तरीके से इनरोल कर लीजिए। कोड याद कर लेना है Y seven eight three A, ठीक है। कोई डाउट आता है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो Sudhanshu dot Omar at the rate Adda twenty four seven dot com पे, ठीक है, डॉट कॉम पे आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हो, या आप हमें कहीं पर भी फॉलो कर सकते हो Sudhanshu Omar 247 के नाम से इंस्टाग्राम पे भी कहीं पर भी फॉलो करिए दोस्त। आपको क्या करना है, अगर कोई डाउट आता है तो आप हमसे पूछ सकते हो किसी भी बैच के बारे में। बिहार वालों के लिए खास स्पेशल कोड आपका जो है वाई सात सौ तिरासी ए, ये कोड आपका एक्टिवेट हो गया एट्टी परसेंट ऑफ के लिए, तो जल्दी जाइए इनरोल कर लीजिए, ठीक है। चलिए, Radhe Radhe, thank you to all, love you all, अपना ख्याल रखिएगा। <laughs> बिल्कुल ठीक है <laughs> भाई, अनुभव तुम लोग कुछ ना कुछ ऐसा ही लेके आते रहते हो, ठीक है, बाय बाय, टेक केयर। जल्दी से जाइए एनरोल कर लीजिए किसी भी बैच में, आपका वाई सात सौ तिरासी ए एक्टिवेट हो गया एट्टी परसेंट ऑफ के लिए। Bye bye, take care.